हाय गाइस, मैं डॉक्टर Sonal Parihar हर बार की तरह आपके लिए एक अच्छा टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि डेफिनेटली आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। उसको आज हम डिस्कस करेंगे। मैं पिछले 23 इयर्स से प्रैक्टिस कर रही हूँ और जोधपुर में हूँ, राजस्थान में हूँ। क्या आपकी vagina में इतनी लूजनेस और ड्राइनेस आ गई है कि आप अपने पार्टनर को सेटिस्फाई नहीं कर पा रही हैं? डिलीवरी के बाद आपको पेन बहुत होता है सेक्स करने में। क्या आपकी वाइफ के साथ आपको वो मज़ा नहीं आ रहा सेक्स करने में जो आपको पहले आता था? वेल, ये सारी पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं जो लोग खुल के डिस्कस नहीं कर पाते, क्योंकि पहली बात तो डॉक्टर्स के पास इतना टाइम नहीं होता कि आपको समझा पाएँ ये चीज़ ओपीडी में, बहुत पर्सनल चीज़ है। सेक्सोलॉजिस्ट हमारी कंट्री में ज़्यादा है नहीं और ये सारी प्रॉब्लम्स फिर आप गूगल करते हैं, आपके रिलेशंस ख़राब होते हैं, आपस में हस्बैंड वाइफ में डिस्टेंस हो जाता है, बॉन्डिंग ख़त्म हो जाती है। तो ये सारी चीज़ों का आज मैं आपको एक सार बना के बताने वाली हूँ कि क्यों होता है और हम इसके लिए क्या कर सकते हैं। गाइस, जो vagina है उसमें बहुत सारा इलास्टिक टिश्यू और कोलेजन टिश्यू है, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ आपको। तो इलास्टिक और कोलेजन टिश्यू जो होता है वो ऑलमोस्ट हर लेडी में उतना ही होता है। ऐसा नहीं कि किसी लेडी का vagina ज़्यादा टाइट है, किसी का ज़्यादा लूज़ है, ठीक है। तो टेक्निकली एनाटॉमिकली सबका vagina उतना ही टाइट होता है। हाँ, कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जिसकी वजह से elastic tissue, collagen tissue break हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, तो लूजनेस आ जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका कैरेक्टर है, जो कॉज है, वो है डिलीवरी। अब डिलीवरी इंस्ट्रूमेंटल थी, फॉर्सेप से हुई, तो ऑब्वियसली आपको ज़्यादा रप्चर होगा। बड़ा बच्चा पैदा हुआ साढ़े तीन चार किलो का नॉर्मल डिलीवरी से, तो आपके रप्चर ज़्यादा होंगे। और अगर आपको मल्टीपल बर्थ्स हो चुके हैं, मान लीजिए आपको चार या पांच बच्चे हो चुके हैं, तो ऑब्वियसली जितनी बार डैमेज होगा उतनी बार आपका vagina ज़्यादा लूज होगा, ज़्यादा फटेगा, ज़्यादा उसके मसल्स ब्रेक होंगे। दूसरा जो इसका बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है वो है एज। एज के साथ साथ आपका जो ईस्ट्रोजन हार्मोन है वो कम हो जाता है, ये सबको पता है। आपको मीनोपॉज आता है, उस समय क्या होता है, vagina की थिकनेस कम हो जाती है, आपका जो वल्वा है, आपका जो हेयर ग्रोथ है, सब कम हो जाता है, क्योंकि सब ईस्ट्रोजन से रिलेटेड है। तो आपके vagina mein infection ज़्यादा होते हैं, जो टिश्यू है उसके कटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, आपको ड्राइनेस हो जाती है। ये सारे एज फैक्टर्स आपके ब्लड सप्लाई vagina को कम करते हैं। आपके मस्कुलर और जो कनेक्टिव टिश्यू है, जो आपका कोलेजन और फाइब्रस टिश्यू है, वो सारा वीक हो जाता है। तो आपके मसल्स में वो स्ट्रेंथ नहीं रहती जो एक यंग पेशेंट में रहती है, ठीक है। तीसरा कॉज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी देखा गया है, अगर आप बहुत यंग एज से सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाएंगे। मेरे पास आती हैं काफ़ी लड़कियां कि मैडम अब मेरी शादी हो रही है, मैं पच्चीस साल की हो गई हूँ, मेरा vagina बहुत लूज़ हो गया है, मेरे काफ़ी रिलेशंस थे, अब मैं कैसे इसको टाइट करूँ। बहुत मुश्किल होता है ऐसी पेशेंट्स को कन्विंस करना कि इसका प्रॉपर इलाज कुछ भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपने मसल्स बेसिकली आपने ओवर यूज़ कर ली है, ओवर यूज़ की वजह से ये ख़राब हो गई है। अब अगर ट्रीटमेंट देखा जाए कि आ, क्या क्या अवेलेबल है मार्केट में, तो सबसे पहले आता है कीगल एक्सरसाइज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी मसल को टोन करने के लिए आप अपने बाइसेप्स को टोन करते हैं, आप अपने पैरों की मसल्स को, आप अपने एब्स बनाते हैं, सब में क्या करते हैं, घंटों मेहनत करते हैं ना, एक्सरसाइज करते हैं। इसी तरह से विजाइनल मसल को भी एक्सरसाइज की ज़रूरत है, क्योंकि वो एक ओपन ट्यूब की तरह है।
ठीक है ना। ओपन ट्यूब है, उसमें मसल्स हैं, उसमें बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है कॉन्ट्रैक्ट करने की और चाइल्ड बर्थ के समय वो इतनी ज़्यादा एक्सपैंड हो जाती है। तो ये भगवान की बनाई हुई चीज़ है। यूट्रस और vagina अपने आप इतना ज़्यादा एक्सपैंड करके वापस से कोलैप्स कर जाते हैं, बट ना यूट्रस पहले की तरह नॉर्मल साइज़ पे आ पाता है, ना vagina वापस आ पाता है। तो कीगल एक्सरसाइज एक तरह की विजाइनल मसल एक्सरसाइज है। जैसे कि आप पब्लिक में बैठे आपको बहुत तेज़ टॉयलेट आ रही है, आपने टॉयलेट रोकी, ऐसी एक्सरसाइज होती है। आपको अपनी कॉन्ट्रैक्शन करने अपने मसल्स की। ये समझ लीजिए आप टॉयलेट गए और आपने यूरिन तेज आ रही है, आपने आधी यूरिन करके अपने आप को रोक लिया, ये होती है कीगल एक्सरसाइज। आप उसको रोको, आप उसको आधा मिनट रोको, आपको कुछ सेकंड रोको, एक मिनट तो कोशिश करो। जितना आप उसको रोकने की कोशिश करोगे उतनी आपके मसल्स में स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपके स्फिंक्टर्स बेटर होंगे और आपके जो कोलेजन फाइबर्स है वापस से जुड़ने शुरू होंगे। ठीक है, तो ये कीगल एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में इसके साथ कुछ एब्डोमिनल एक्सरसाइजेस भी होती हैं जो कि अगर आप गूगल करेंगे तो आपको दिखेगा, जिसमें कि ब्रिज पोज वगैरह होता है, जिसमें आपके आप अपनी लोअर एब्डोमिनल मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तो साथ साथ में आपके जो पेरिनियल मसल्स हैं, जो विजाइनल मसल्स हैं, वो भी कॉन्ट्रैक्ट होती हैं। ये सारे डिस्कशन हम लोग पहले भी कर चुके हैं और अगर आप गूगल करेंगे तो आपको डेफिनेटली कीगल एक्सरसाइज के अलग अलग तरीके पता चलेंगे। कुछ होते हैं कोन एक्सरसाइजेस, कोन्स मिलते हैं जो vagina की शेप में होते हैं, डॉक्टर्स आपको देते हैं ट्रेनिंग के लिए और आपको बोलते हैं कि आप उस कोन को अपने vagina में डाल के घूमो और देखो कि आप कितनी देर तक उसको होल्ड कर सकते हो। वॉक करो, बैठो, पहले बैठो फिर वॉक करो, तो उससे आपके मसल्स ट्रेन होती हैं। और अलग अलग साइज़ के कोन्स होते हैं, छोटा बड़ा, डिपेंडिंग आपके vagina में कितनी स्पेस है और आप किस, किस कोन से आगे बढ़ पाते हो। पहले आप छोटा लेते हो कम वेट का, फिर थोड़ा बड़ा लेते हो क्योंकि उसको रिटेन करने के लिए ज़्यादा पावर चाहिए। तो इस तरह से मसल्स को हम ट्रेन करते हैं। तीसरा तरीका जो है, जो अवेलेबल है, वो है सर्जरी। सर्जरी वेजाइनल मसल्स की tightening से ज़्यादा आपके एक्चुअली इंट्रोइटस जो होल है उसको छोटा करने में काम आती है। उसको फेंटॉन्स ऑपरेशन बोलते हैं। हम लोग करते हैं कभी कभी, स्पेशली उन लोगों की जिनकी डिलीवरी बिगड़ी हुई होती है, घर पे दाई ने डिलीवरी करा दी, रास्ता फट गया, पूरा vagina आपका पूरा डी शेप हो गया, तो उसको वापस से शेप लाने में और उस होल को छोटा करने में वो सर्जरी काम आती है, लेकिन वो मसल्स को कुछ नहीं करेगी। मस्कुलर जो स्ट्रेंथ है वो कहाँ से आएगी? लेटेस्ट जो अभी टेक्नोलॉजी आई है वो है लेज़र, जो कि मैंने पहले भी बताया है, बहुत महंगा होता है, बहुत कम डॉक्टर्स इसको यूज़ कर रहे हैं, मशीन बहुत महंगी है, पेशेंट की एक्सेप्टेंस भी अभी कम है क्योंकि ट्रीटमेंट महंगा है और हमको बहुत ज़्यादा रिजल्ट्स भी नहीं पता। पर इसका यूज़ इस तरह से करते हैं कि अंदर vagina के अंदर वो इंस्ट्रूमेंट को डालते हैं और अंदर न्यूरोमस्कुलर स्टिमुलेशन यानी कि कुछ करंट जैसा लेज़र जाता है अंदर और जो मसल्स हैं जो एकदम ही ख़राब हो गई हैं, जिनके अंदर नर्व सप्लाई ख़त्म हो गई है, उनको वापस से ज़िंदा करते हैं। तो ये एक रिसर्च का चीज़ है और कुछ सालों से आया है मार्केट में। बट इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं? इसके अलावा अगर आपको कोई बोले कि मेरे को कोई टैबलेट या क्रीम दे दो मैडम जिससे मेरी vagina टाइट हो जाए, तो आपको कितना मज़ा आ जाएगा ना। जैसे आप फेस पे क्रीम लगाते हैं वैसे vagina में क्रीम लगा लो, और क्रीम से बेटर रहेगा टैबलेट, क्योंकि टैबलेट बिल्कुल भी आपको मेसी नहीं लगेगी, आपके हाथ गंदे नहीं होंगे, आपको उठ के वॉश नहीं करना पड़ेगा और फटाफट रिजल्ट आ जाए तो फिर तो मज़ा ही आ जाए, और क्या चाहिए।
कुछ टाइम पहले मेरे पास रिकमेंडेशन आया इस टैबलेट का, Vg3 tablet, जो कि vagina के लिए टैबलेट है और ये विजाइनल tightening के लिए यूज़ होती है। मैंने इसको अपने पेशेंट्स में यूज़ किया और डेफिनेटली अगर 10 पेशेंट को दिया, कम से कम 6 पेशेंट वापस आए कि मैडम अच्छी ड्रग है। ऑफकोर्स इतने छोटे टाइम में 2-3 महीने में पीरियड में पता नहीं चलता, बट जब भी उन्होंने यूज़ किया, इसकी बेस्ट पार्ट ये है कि ये नेचुरल है, इसमें कोई पैराबेन नहीं है, कोई सल्फेट नहीं है, तो पहली बात तो नुकसान नहीं करेगा। अगर फ़ायदा नहीं करेगा तो नुकसान भी नहीं करेगा। जितने पेशेंट्स को मैंने दिया जो मेरे पास वापस आए, उन्होंने बताया कि मैडम 15-20 मिनट के अंदर ये डिसॉल्व हो जाती है और हमको vagina टाइट फील होता है। अब वो फीलिंग शायद इसकी जो अंदर, इसके जो अंदर इंग्रेडिएंट्स है उसकी वजह से होता है। इसके अंदर अगर इंग्रेडिएंट्स देखें तो इसमें द्रिज बीजा है, इसमें जूही है, इसमें गुलाब, सुहाग और द्रिदंगा है और मजूफाल है, और ये AYUSH Department से अप्रूव्ड है। सो बेसिकली ना नुकसान करेगी। और इसका जो इन्होंने प्रोडक्ट का जो रिकमेंडेशन दिया है कंपनी ने, वो ये बताया है कि अगर आप सेक्स करने के 15-20 मिनट पहले लेट जाएं आराम से और vagina में ये टैबलेट डाल दें। अगर ड्राइनेस है तो हल्का सा पानी लगा लें टैबलेट पे, इसको लगा दें, 15-20 मिनट में डिसॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आप इंटरकोर्स करके देखें तो आपको vagina टाइट फील होगा, आपके पार्टनर को टाइट फील होगा। और इसको रेगुलरली अगर आप एक एक दिन छोड़ के कुछ महीनों तक यूज़ करेंगे तो आपकी मसल्स की टोन बेटर हो जाएगी। और क्योंकि ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स हैं तो ये नुकसान नहीं करेंगे और आप इसको बिल्कुल ट्राई करके देख सकते हैं। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक Amazon का मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। यूज़ करिए, definitely give it a try और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए आपको कितना फ़ायदा हुआ है ना, और कितने महीनों में फ़ायदा हुआ। ऑफकोर्स सबकी बॉडी अलग है, सबकी वेजाइनल ड्राइनेस, सबकी वेजाइनल प्रॉब्लम्स अलग है। और एक चीज़ और बता दूँ, ये सिर्फ tightening नहीं करेगा, ये आपकी जो ल्यूकोरिया है उसको भी थोड़ा कम करेगा, क्योंकि जो भी हम आयुर्वेदिक टैबलेट्स आपको बताते हैं, पिछले एक वीडियो में मैंने मेरे पास बताया है, वो आपके बैक्टीरिया के डिसबैलेंस को ठीक करती है। आपके जो बैक्टीरिया जो ख़राब हो गए हैं, गंदे वाले आ गए, उनको रिप्लेस करके हेल्दी बैक्टीरिया डालती है। और साथ में वेजाइनल ड्राइनेस जो हो गई है, डिलीवरी के बाद ड्राई हो जाता है, उसको भी ये ठीक करती है। तो इसको यूज़ करिए। ये इस तरह से पैकेट में आती है और इसकी एक टैबलेट जैसे आप देख रहे हैं, बहुत बड़ी टैबलेट भी नहीं है, आप आराम से इसको इंसर्ट कर सकते हैं और 15-20 मिनट में ये डिसॉल्व हो जाती है। तो प्लीज़ इसको यूज़ करिए, मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, इसको मंगाइए Amazon से और फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए। एक चीज़ और बता दूँ, ये जो टैबलेट्स हैं आपके vagina के पीएच को बिल्कुल ख़राब नहीं करेंगी। vagina का पीएच एसिडिक होता है जो हमको पता है, जिससे आपके इन्फेक्शन नहीं होता है, तो ये ना पीएच को ख़राब करेगी ना आपके बैक्टीरिया को ख़राब करेगी। जो हेल्दी बैक्टीरिया उसको बल्कि और ज़्यादा रिप्लेस करेगी और जो ख़राब वाले गंदे बैक्टीरिया उनको हटाएगी। तो डिस्चार्ज कम होगा, आपकी वेटनेस बढ़ेगी और आपको सेक्सुअल प्लेजर मिलेगा। तो यूज़ करिए और मुझे बताइए, वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करिएगा।